पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? इट हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
ਮੈਂ ਗਿਰਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਜਮਾ ਨੀਚ ਬੱਲੀਏ।
मैं क्या बोलता तुषार, लाइफ में ना सबसे ज्यादा क्या इंपॉर्टेंट है, पैसा या दोस्ती?
हम्म ऑब्वियसली दोस्ती।
है ना?
हाँ।
पाँच सौ रुपये का ना।
तो दोस्तों आपने इस वीडियो को देखा, इस वीडियो को मैंने बनाया है अपने मोबाइल से। दोस्तों इस टाइप का वीडियो आप अपने मोबाइल से बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी अपने इंस्टाग्राम के लिए इस टाइप की रील बनाना चाहते हैं या फिर अपने फेसबुक के लिए इस टाइप के रील बनाना चाहते हैं या फिर दोस्तों अपने शॉर्ट्स वीडियो के लिए, यूट्यूब शॉर्ट्स के लिए इस टाइप के वीडियो बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखें। इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप इस टाइप का कंटेंट बना सकते हैं अपने मोबाइल से। दोस्तों इसको बनाने के लिए आपको ना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही कोई कैरेक्टर आपको बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही दोस्तों आपको कोई बैकग्राउंड डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों कैसे इस टाइप के कंटेंट आप बना सकते हैं अपने मोबाइल से, उसके लिए दोस्तों आपको सिर्फ वीडियो को पूरा देखना है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। अब दोस्तों आपको इस टाइप के कॉन्टेंट बना के मिलेगा क्या, उसके लिए दोस्तों मैं आपको पहले अपने इंस्टाग्राम पर लेके जाता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इस टाइप के कॉन्टेंट बना के आप दोस्तों कितने व्यूज़ पा सकते हैं और उसके बाद कितने पैसे कमा सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है कि आपको जो है इस वीडियो को पूरा देखना है, उसमें आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा कैसे आप इस टाइप के कंटेंट बना सकते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पे अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कैसे यहाँ पे व्यूज़ कितना आता है इस टाइप के कंटेंट पे। तो यहाँ पे मैं पहले ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने चैनल को ओपन कर लिया है और उसके बाद मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि किस टाइप के कंटेंट ये बनाता है और उसके बाद कितना पैसा कमाता है। तो आप भी दोस्तों इसी टाइप का कंटेंट बना के अपने इंस्टा पे, अपने इंस्टाग्राम पे अपलोड कर सकते हैं, फेसबुक पे अपलोड कर सकते हैं या फिर दोस्तों आप अपने यूट्यूब चैनल पे भी अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको देख लेना है, मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे इसके पोस्ट पे जाना है, यहाँ पे रील्स वाले यहाँ पे आपको जाना है, सारा आपको यहाँ पे उसी से भरा हुआ वीडियो मिलेगा, ठीक है। जिस टाइप का मैं आपको वीडियो अभी यहाँ पे प्ले करके दिखाया था और जिस टाइप का वीडियो मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि मतलब जो आ, तीसरा वीडियो, तीसरा वीडियो ये 3,75,000 व्यूज आए इस पे, तीसरा वीडियो पे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों अभी जो उसने लेटेस्ट डाला है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं 47,000 व्यू आया है उस पर। और उसके पहले दोस्तों 1,18,000 व्यू आया है। और उसके बाद दोस्तों चौथा वीडियो जो चौथा वीडियो डाला है उस पर दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं 1.3 मिलियन। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा रीच है इस वीडियो का। तो दोस्तों इस टाइप के वीडियो को लोग पसंद भी करते हैं और दोस्तों उस पर बहुत ज़्यादा व्यूज़ भी आता है, आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे 5.5 लाख व्यू है, उसके बाद दोस्तों 3.5 लाख व्यू है, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे 61,000 व्यू है। तो दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत सारे वीडियो पे बहुत ज़्यादा ज़्यादा व्यूज़ आता है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 2.7 मिलियन व्यू है। उसी के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ 6.6 मिलियन व्यू है। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन Three point three million view है। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 22 मिलियन मतलब तकरीबन 23 मिलियन व्यू है। तो दोस्तों इस टाइप के कंटेंट पे बहुत ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। तो दोस्तों कैसे इस टाइप के वीडियो को आपको बनाना है और दोस्तों मैं यहाँ पे आपको प्ले करके दिखा भी देता हूँ कि मतलब दोस्तों इससे आपको पैसा कैसे कमाना है। अगर दोस्तों आप इस वीडियो को इंस्टाग्राम पे अपलोड करते हैं तो दोस्तों आपको इंस्टाग्राम पे जो बोनस मिलता है वो तो मिलेगा ही, साथ में दोस्तों आपको स्पॉन्सर्स मिलेंगे। स्पॉन्सर से दोस्तों आप बहुत ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको हर एक रील पे आप यहाँ पे देख सकते हैं हर एक रील पे स्पॉन्सर लगा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक रील पे लगा हुआ है। अब यहाँ पे मैं इसको स्क्रॉल करते हुए जाऊँगा तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं हर एक रील पे आपको इस टाइप का स्पॉन्सरशिप का ऐड दिखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों हर एक रील पे ये ऐड लगाता है और हर एक रील का वो चार्ज करता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं 298 पोस्ट है और उसके बाद यहाँ पे इसके जो फॉलोअर है दो लाख छब्बीस हज़ार इसके फॉलोअर है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा इस टाइप के वीडियो का रीच भी है और अर्निंग भी इससे बहुत अच्छा खासा होता है। अच्छा दोस्तों इसी रील को आप अपने फेसबुक पे भी अपलोड कर सकते हो और उसी रील को दोस्तों आप अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे भी अपलोड कर सकते हो अपने यूट्यूब शॉर्ट्स पे। अब इसको दोस्तों बनाना कैसे उसका मैं प्रोसेस आपको बता देता हूँ। तो सिंपली आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना कोई बैकग्राउंड डाउनलोड करने की जरूरत पड़ेगी और ना ही दोस्तों आपको कैरेक्टर बनाने की जरूरत पड़ेगी। सब कुछ आपको यहाँ पे बना बनाया मिल जाएगा। सिंपली आपको थोड़ा सा एनिमेशन कराना है और दोस्तों आपको कोई जोक, जैसे आप जोक वाला वीडियो बनाते हैं तो दोस्तों आपको जोक जो है पहले से आ, कहीं से डाउनलोड कर लेना है या फिर दोस्तों आप जहां से भी ले सकते हैं। जोक आपको बहुत सारे इंटरनेट पे मिल जाएंगे और उसका दोस्तों आपको कोई कॉपीराइट वगैरह नहीं आता है। सिंपली आपको उसका वॉइस ओवर कर लेना है या फिर दोस्तों आप किसी भी चुटकुले का, किसी भी जोक्स का, किसी भी स्टोरी का वॉइस अपने एआई से जनरेट करा सकते हैं। एआई वेबसाइट पे जाके वॉइस जनरेट करा सकते हैं, आपको खुद भी उसका वॉइस ओवर नहीं करना रहेगा। अगर दोस्तों आपको एआई से वॉइस जनरेट कराना नहीं आता तो सिंपली आपको यहाँ पे कार्ड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से वीडियो को देख के सीख सकते हैं कि कैसे एआई से वॉइस जनरेट कराया जाता है। तो चलो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे इस टाइप के कंटेंट बनाए जा सकते हैं अपने मोबाइल से। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको अपने यहाँ पे क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। तो यहाँ पे मैंने इसको क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लिया है। तो सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है, जहाँ पे सर्च और टाइप यूआरएल लिखा हो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली टाइप करना है एनिमेट, एनिमेट, यहाँ पे मैंने एनिमेट टाइप कर दिया है, एनिमेट फ्रॉम ऑडियो, ठीक है। पहला आपको जो ऑप्शन मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एडोब की तरफ से एक लिंक मिलेगा। आपको यहाँ पे पहला वाला जो लिंक दिख रहा है यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे इसका जो पेज है वो ओपन हो जाएगा, जो इसका ऑफिशियल वेबसाइट है ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों आप कोई भी एनिमेशन बना सकते हैं फ्री में। यहाँ पे दोस्तों आप देखने को मिल जाएगा आपको free to use, not credit card required, ठीक है। आपको कोई भी चीज़ का पैसा नहीं देना है, सब कुछ आपको फ्री में मिलने वाला है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्टार्ट now पे क्लिक करना है। मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया है। अभी दोस्तों आपने जो यहाँ पे रील देखा था तो मैंने इसी वेबसाइट पे आके बनाया था और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त रील था। और दोस्तों इस टाइप का कार्टून जो है जोक वाला वीडियो बहुत ज़्यादा चलता है मार्केट में और बहुत सारे व्यूज़ भी आते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको भी दिखाया इंस्टाग्राम पर, ठीक है, बहुत सारे व्यूज आते हैं। तो जितना ज़्यादा व्यूज आएगा उतना ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी।
आप तीन जगह से दोस्तों इस रील से पैसे कमा सकते हैं। अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अगर इसको डालते हैं तो आप इंस्टाग्राम से और फेसबुक से और उसके बाद दोस्तों यूट्यूब से तो आप कमा ही सकते हैं। तीन जगह आप इसको अपलोड कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। आने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। एक तो कैरेक्टर का यहाँ पे आपको मिलेगा, उसके बाद बैकग्राउंड का मिलेगा और उसके बाद साइज मिलेगा ऑप्शन। साइज का मतलब होता है कि दोस्तों आप जिस रेशियो में इसको बनाना चाहते हैं वो रेशियो आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों हम यहाँ से लास्ट से शुरुआत करेंगे। पहले हम साइज पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे रेशियो आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे वन इस टू वन वाला रेशियो जो स्क्वायर वाला होता है, जैसे कि दोस्तों आप अगर फेसबुक के लिए बनाते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और अगर दोस्तों आप अपने इंस्टा के लिए रील बनाते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे नाइन इस टू सिक्सटीन वाला रेशियो सेलेक्ट करना होगा। और उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने यूट्यूब के लिए लॉन्ग वीडियो बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे लैंडस्केप का जो ऑप्शन मिलता है उस पर आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों इसको और ज़्यादा सही से समझने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे रिसाइज फॉर का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आपको रिसाइज फॉर का ऑप्शन मिलता है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सोशल मीडिया का जो प्लेटफॉर्म होता है, जितना भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म है सब आपके सामने यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे कि दोस्तों पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टाग्राम यहाँ पे सिलेक्टेड है पहले से। उसके बाद आप यहाँ पे फेसबुक का भी ऑप्शन मिल जाता है आपको। फेसबुक के लिए अगर आप चाहते हैं तो आपको यहाँ पे फेसबुक का भी ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद जो एक्स आता मतलब ट्विटर, उसका नाम बदल के एक्स हो चुका है, तो यहाँ पे ट्विटर के लिए आपको जो है ये मिल जाता है रेशियो। और उसके बाद यूट्यूब के लिए, पिंटरेस्ट के लिए भी मिल जाता है। और इसके बाद बहुत सारे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे टिकटॉक वगैरह तो बैन हो चुका है, तो दोस्तों उसका भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे कि दोस्तों अगर आप अपने इंस्टाग्राम के लिए बनाना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम पे रहने देना है। अगर दोस्तों आप अपने यूट्यूब के लिए बनाना चाहते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे यूट्यूब पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यूट्यूब पे दो टाइप के वीडियो अपलोड होते हैं, जिससे एक रील होता है, एक लॉन्ग वीडियो होता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे लॉन्ग वीडियो का जो साइज होता है वो सिक्सटीन इस टू नाइन वाला रेशियो होता है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे शॉर्ट्स वीडियो का भी रेशियो देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं नाइन इस टू सिक्सटीन रेशियो जो होता है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है अगर आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए दोस्तों शॉर्ट वीडियो बनाना चाहते हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो भी रेशियो सेलेक्ट करना है उसको आपको पहले सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट्स वीडियो का जो रेशियो है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे कैरेक्टर पे आ जाना है, ठीक है। या फिर दोस्तों पहले आपको बैकग्राउंड ले लेना है, ठीक है। जो भी आप पहले लेना चाहते हैं आप यहाँ पे ले सकते हैं। आप यहाँ पे इस तरह से जो भी लेना चाहे पहले ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बैकग्राउंड पे क्लिक किया है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे बैकग्राउंड आपके सामने आ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फिल्टर हुआ है, सिटी पे सिलेक्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं अगर ऑल पे करता हूँ, ऑल पे, ठीक है, तो ऑल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे बैकग्राउंड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और अगर आप फिल्टर यूज़ करके सर्च करना चाहते हैं, आप बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना चाहते, तो दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे जो फिल्टर है, मतलब जो कैटेगरी वाइज है, यहाँ पे आपको जो है उसके फोल्डर मिल जाएंगे। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक करके इस पे क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया। अब मैंने इस समझ लो बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। या फिर दोस्तों आप दूसरा भी अगर कर सकते हैं, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो दूसरा आ जाएगा, इस पे करेंगे तीसरा आ जाएगा। तो यहाँ पे चलो ये वाला मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये वाला सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद हम आ जाते हैं कैरेक्टर पे। अब यहाँ पे दोस्तों कैरेक्टर पे हम आ चुके हैं। तो कैरेक्टर पे आने के बाद दोस्तों जो कैरेक्टर आपको लेना है यहाँ पे आपको कैरेक्टर सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों आपको कैरेक्टर की एकदम भरमार है, यहाँ पे दोस्तों आपको कैरेक्टर की बिल्कुल कमी नहीं है। अब दोस्तों आप यहाँ पे इसे स्क्रॉल करेंगे ना इस तरह से, आप ऐसा स्क्रॉल करेंगे तो दोस्तों आपके सामने बहुत सारे कैरेक्टर आ जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको कैरेक्टर की बिल्कुल कमी नहीं होने वाली, बहुत सारे कैरेक्टर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे 100-200 कैरेक्टर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। कोई भी कैरेक्टर आपको ना इंपोर्ट करने की जरूरत पड़ेगी ना दोस्तों आपको बनाने की जरूरत पड़ेगी, सब कैरेक्टर आपको यहाँ पे मिल जाने वाले हैं और हर टाइप के कैरेक्टर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। मतलब कि दोस्तों मेन वोमेन मतलब औरत आदमी सब मिल जाएगा, बच्चा बूढ़ा जवान सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ के तक कि दोस्तों जानवर भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों कोई भी चीज़ आइसक्रीम वगैरह भी आप दोस्तों आपको यहाँ पे मिल जाएगा बोलता हुआ, ठीक है। ऐसे भी बहुत सारे आपने वीडियो देखे होंगे यूट्यूब पे या फिर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कि दोस्तों आइसक्रीम बात कर रहा है, फल फ्रूट बात कर रहे हैं, ये सारे दोस्तों आपको यहाँ पे सोशल मीडिया पे मिलते हैं और दोस्तों उसमें व्यूज़ भी बहुत अच्छा खासे आते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं फिल्टर पे क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। फिल्टर पे क्लिक कर लिया और यहाँ पे मैंने फूड पे क्लिक कर लिया। फूड पे क्लिक करूंगा तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ पे पॉपकॉर्न है तो पॉपकॉर्न बात करेगा। आप वहाँ पे देख सकते हैं उसका मुंह भी बना हुआ है, आंख भी बना हुआ है, हाथ पैर भी बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको अगर सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे आप इसको सिलेक्ट करते हैं तो आपका पॉपकॉर्न जो रहता है वो भी बात करना स्टार्ट कर देगा। उसके बाद यहाँ पे बर्गर है, ठीक है, बर्गर भी बात करना स्टार्ट कर देगा। इसके साइज़ को आप इस तरह से छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ छोटा बड़ा करके, ये देखो छोटा हो गया। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो पाव है, ठीक है, बंद पाव है, ये भी दोस्तों बात करना स्टार्ट कर देगा। उसके बाद यहाँ पे कोई फ्रूट है, ये भी बात करेगा। जो कप है ये भी बात करेगा। यहाँ पे ऑरेंज है, ये भी बात करेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे गाजर है, कैरेट, ये भी बात करेगा। बहुत सारे दोस्तों आपको यहाँ पे कैरेक्टर देखने को मिल जाएंगे जो फूड वाले हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे मुस्लिम कैरेक्टर भी देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं मुस्लिम कैरेक्टर भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जिस टाइप के कैरेक्टर दोस्तों आप चाहते हैं यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब इनसे दोस्तों डायलॉग कैसे बुलवाना है, कैसे आप जो है वॉइस ऐड कर सकते हैं, कैसे दोस्तों इससे वीडियो बना बना सकते हैं, वो मैं आपको यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना है, वीडियो को देखते रहना है, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करते हैं, किसी एक कैरेक्टर को यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। इस वाले कैरेक्टर को चलो हमने कर लिया है सिलेक्ट, ठीक है। यहाँ पे हमने कर लिया इस वाले कैरेक्टर को सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि हम यहाँ पे वॉइस को रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। जो हमने यहाँ पे कैरेक्टर को सिलेक्ट किया उसका हम वॉइस रिकॉर्ड करेंगे। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, रिकॉर्ड वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे क्लिक किया, पापा मैं एडॉप्टेड हूँ क्या। अब इसको हम डन पे क्लिक कर देंगे।
ये हमारा एक सीन हो गया बन के रेडी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अपलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है, हमारा सीन बन के रेडी हो चुका है। जो भी प्रोसेसिंग होता है यहाँ पे थोड़ी देर के लिए करेगा, उसके बाद दोस्तों सीन बन के रेडी हो जाएगा और यहाँ पे आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। तो जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सीन बन के रेडी हो चुका है और उसके बाद हम यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे सिंपली आप बटन दिखेगा डाउनलोड का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डाउनलोड पे करना है क्लिक, इस तरह से आपको करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे डाउनलोड वाले बटन पे फिर से क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करके देख सकते हैं कि यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों हमने पहला वाला सीन बना के रेडी करके उसको डाउनलोड भी कर लिया, हमारे गैलरी में ये हो गया सेव, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं गैलरी में आपको पहले दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे हमारा सीन बन के रेडी हो चुका है और ये हमारे गैलरी में सेव भी हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे मोबाइल में ये आ चुका है, सेव हमारे गैलरी में हो चुका है। देखो
पापा, मैं एडॉप्टेड हूँ क्या?
देखो ये बन के रेडी हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि आपको जो है दूसरा वाला सीन बनाना है, जो उसके पापा वाला सीन है वो भी आपको बना लेना है। तो पापा वाला जो डायलॉग क्या था वो भी आपको पहले से सब कुछ आपको लिख के रखना है, लिख के रखना है जो आपको अगर डायलॉग बोलना है तो, ठीक है। अगर आपको जो है एआई से कराना है तो दोस्तों आपको पहले एआई से करा के उसके बाद फाइल को सेव करके रख लेना। उसके बाद मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि कैसे एआई वाला आपको यहाँ पे आ, करना है, वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ और सब कुछ मैं आपको सही तरीके से समझाऊंगा, आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा। तो यहाँ पे पहला सीन बनके रेडी हो चुका है। दूसरा सीन दोस्तों हम यहाँ पे बनाएंगे, फिर से जाएंगे अपने क्रोम ब्राउजर में। तो दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा पहले वाला कैरेक्टर है इसको हम यहाँ से रिमूव कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से हम इसको रिमूव करेंगे और इसकी जगह पे हम दूसरा जो पापा वाला कैरेक्टर है उसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम पहले ऑल पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। ऑल पे क्लिक कर लेते हैं और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे पहले पापा सर्च कर लेते हैं, कौन सा पापा रखना है आपको। तो चलो मान लो अगर ये वाला पापा है, इसको हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं, ठीक है। इसका साइज़ थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं, इस तरह से कर लेना है बड़ा, ठीक है। यहाँ से कर लेना है बड़ा। और उसके बाद दोस्तों अब इसके बैकग्राउंड को भी आपको करना है चेंज, ठीक है। तो बैकग्राउंड पे हम जाएंगे, बैकग्राउंड को चेंज करने के लिए दोस्तों यहाँ पे चलो ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। ये वाला हमने ले लिया बैकग्राउंड। और उसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे इसके आवाज़ को रिकॉर्ड, ठीक है। पापा वाला जो आवाज़ रहता है वो भी हम यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे। तो सिंपली यहाँ पे आपको रिकॉर्ड पे टाइप करना है और उसके बाद उसका जो डायलॉग रहता है पापा का उसको आपको यहाँ पे बोलना है। तो हम यहाँ पे डायलॉग पहले बोल लेते हैं। अरे नहीं नहीं बेटा, अगर ये हमारे हाथ में होता तो तुमको लेता क्या, ये हमने डायलॉग पर बोल दिया, ठीक है। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे एक्सपोर्ट हो चुका है। अब इस वाले फाइल को भी हम डाउनलोड कर लेते हैं। जैसे हमने पहले वाले फाइल को डाउनलोड किया तो सिंपली यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से कट कर लेना और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके इस फाइल को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। हमारा ये फाइल डाउनलोड हो जाएगा और गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो गैलरी में सेव हो चुका है। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे जो है आप किसी फाइल को, किसी भी ऑडियो फाइल को इसमें इंपोर्ट करके दोस्तों अगर आप मान लो अपना वॉइस ओवर नहीं करना चाहते हो, अपने मुंह से वॉइस ओवर नहीं करना चाहते हो, तो आपको क्या करना है कि आपको जो है डायलॉग को पहले से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है, एआई से जनरेट करा लेना है, या फिर दोस्तों आप जिस तरह से भी फाइल बना के रखना चाहते हैं गैलरी में आपको सेव कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। तो इंपोर्ट कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहला वाला दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि आपको रिकॉर्ड करके कैसे डायलॉग बुलवाना है। अब यहाँ पे दूसरा वाला मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप किसी फाइल को इंपोर्ट करके इससे डायलॉग बुलवा सकते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकॉर्ड योर कैरेक्टर डायलॉग और browse M P three A I F W A V and M P four file. मतलब कि दोस्तों आप यहाँ पे किसी वीडियो को भी इंपोर्ट कर सकते हैं और वो ऑडियो का काम करेगा, उसके ऑडियो को ले लेगा, वीडियो को यहाँ से डिलीट कर देगा, ठीक है। और दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक चीज़ का आपने ध्यान दिया होगा जब मैंने आपको गैलरी में दिखाया था, तो दोस्तों इसकी जो क्वालिटी है ना वीडियो की बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पे ज़रा भी क्वालिटी इसका जो है डाउन नहीं होता है और एकदम अच्छी क्वालिटी में ये रिकॉर्ड होता है, मतलब कि यहाँ पे सेव होता है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि फाइल को इंपोर्ट करना है, चाहे ऑडियो हो चाहे एम पी फोर फाइल हो, ठीक है, चाहे वीडियो हो चाहे ऑडियो हो। आपको यहाँ पे क्या करना है कि ब्राउज पे क्लिक करना है। और उससे पहले दोस्तों मैं आपको पहले एक चीज़ और बता देता हूँ कि यहाँ पे आप देखते सकते हो, आप अपने वॉइस को इन्हेंस भी कर सकते हो, ठीक है, वॉइस की क्वालिटी को भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं और उसके बाद आप अगर रिकॉर्ड करते हैं तो आपकी वॉइस की जो क्वालिटी रहेगी वो भी बढ़ जाएगी। तो अभी तो फिलहाल दोस्तों मैंने रिकॉर्ड करके आपको दिखा दिया है। अगर आप अपने आवाज़ को इन्हेंस करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे रिकॉर्ड करने से पहले दोस्तों आपको यहाँ पे पहले इस बटन को इनेबल करना होगा, ठीक है। इनेबल करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे तब जाके आपके वॉइस क्वालिटी में फ़र्क आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं ये तो करके दिखा दिया हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों मैं आपको ब्राउज पे क्लिक करके दिखाता हूँ कि कैसे आप फाइल को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ठीक है, यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करना है, मीडिया पिकर पे क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको भी पहले से डाउनलोड करके रखना है। तो चलो मैं किसी एक फाइल को ले लेता हूँ। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला, ठीक है, जो भी मैंने आपको दिखाया था वीडियो, मैंने इसी को कॉपी करके यहाँ पे बनाया है, ठीक है। तो सिंपली आपको क्या करना है, मैंने वहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों देखो अपलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, यहाँ पे अपलोडिंग होना स्टार्ट हो चुका है। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे इसको अपलोड होने देना है और उसके बाद दोस्तों इसको अपलोड होने के बाद हम इसको एडिट करके आपको दिखाएंगे कि कैसे आप इसको एडिट करके उसके बाद आपको इस तरह से वीडियो जो मैंने आपको दिखाया था उस तरह से बना सकते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे आपने ऑडियो रिकॉर्ड किया था उसी तरह से दोस्तों यहाँ पे आपने जो इंपोर्ट किया था वो भी ऑडियो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूरा सीन बन के रेडी हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे हम इसको डाउनलोड कर लेंगे, जैसे हमने पहले डाउनलोड किया था। यहाँ पे हमारा फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है और उसके बाद दोस्तों जब फाइल डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद हम फिर से दूसरा वाला सीन भी बनाएंगे, इसके पापा वाला, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों हमारा दोनों फाइल बन के रेडी हो चुका है, मतलब दोनों सीन बन के रेडी हो चुका है। अब इसको हम क्या करेंगे, अपने एडिटर में जाके इसको एडिट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे इस फाइल को भी डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पे गैलरी में सेव हो जाएगा ये फाइल। यहाँ से दोस्तों हम क्या करेंगे, बैक आ जाएंगे, इसको एग्जिट कर लेंगे, ठीक है। ये वेबसाइट का काम हो चुका है।
तो यहाँ पे सिंपली हम अपने एडिटर को ओपन कर लेते हैं। इनशॉट को यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। वीडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे न्यू को क्लिक कर लेना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे हम दोनों फाइल को ले लेंगे। पहले हम इस फाइल को लेंगे, ये वाले फाइल को, उसके बाद हम यहाँ पे सेकंड वाले फाइल को ले लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसके डायलॉग को पहले सुनते हैं, ठीक है। तो प्ले कर लेते हैं।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या?
देखो जहाँ तक उसने बोला है पापा मैं एडॉप्टेड हूँ क्या, ठीक है, वहाँ पे आपको कट मार देना है, ठीक है। अब इसको हम क्या करेंगे, कट मारेंगे। इसको हम ऐसे करेंगे, कट मारेंगे और उसके बाद इसको हम लास्ट में कर लेंगे। ये वाला कट मार के यहाँ पे लास्ट में कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर दोस्तों हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे, सेकंड वाले पे जो हमने जो है इसके पापा का जो सीन रिकॉर्ड किया था उस पर हम क्लिक करेंगे। तो इसको प्ले करते हैं।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या?
अब यहाँ पे हम इसको पहले वाला जो पार्ट है जो वो लड़का बोलता है उसको हम डिलीट मार देंगे इस तरह से। ये हो गया कट। फिर हम प्ले करके देखते हैं।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
ये देखो अब यहाँ से इसको कट मारना है, ये वाला सीन पूरा कट मार देना है। उसके बाद फिर ये वाला सीन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस वाला जहाँ मतलब जहाँ पे इसका मुंह खुला रह गया वहाँ पे आपको सेट करना है और उसके बाद कट कर लेना है। इस तरह से कट कर लेना है, डिलीट मार देना है। अब यहाँ पे मैं इसको फ्रीज कर दूंगा, ठीक है। इस तरह से फ्रीज कर दूंगा। फ्रीज कर दिया इसको मैं, और उसके बाद दोस्तों बाकी का पार्ट हम यहाँ से डिलीट कर लेंगे। इसको हम कर लेंगे डिलीट, डिलीट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा सीन बन के रेडी हो चुका है।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
अब यहाँ पे दोस्तों म्यूजिक चलेगा, ठीक है। तो आप जो भी म्यूजिक ऐड करना चाहते कर सकते हैं। अभी फिलहाल दोस्तों जो म्यूजिक यहाँ पे है उसी को हम लेते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों दोनों सीन का जो बैकग्राउंड है एक जैसा हो गया है, इसको मैंने ध्यान नहीं दिया था। दोस्तों आपको ये चीज़ करने से पहले ध्यान देना है, बैकग्राउंड को आपको चेंज कर लेना है, ठीक है। अब इसको हम करेंगे फ्लिप, एक सीन को हम फ्लिप कर लेंगे, जैसे ये वाले सीन को हम फ्लिप कर लेते हैं, ठीक है। फ्लिप करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे रोटेट पे आना है। रोटेट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ऐसे क्लिक कर लेना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे देखते हैं प्ले करके,
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
देखो ये हो गया। अब क्या करेंगे हम इसको जो है इसको इसको हम ब्लैक एंड वाइट कर लेंगे, ठीक है। ये वाला कर लेंगे ब्लैक एंड वाइट, फिल्टर पे जाएंगे और उसके बाद फिर से यहाँ पे फिल्टर पे आएंगे। फिल्टर पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ऐसे स्क्रॉल करके आना है, आपको यहाँ पे ब्लैक एंड वाइट का ऑप्शन मिल जाएगा। ये हो गया हमारा ब्लैक एंड वाइट। अब इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा सा जूम कर लेंगे। यहाँ पे की फ्रेम को सेट करेंगे, ओके कर लेते पहले। यहाँ पे की फ्रेम को सेट कर लेंगे ऐसे, और उसके बाद हम यहाँ पे लास्ट तक लेके आएंगे ऐसे, ठीक है, यहाँ तक लेके आएंगे और उसके बाद थोड़ा सा ऐसा जूम कर लेंगे।
देखो अब फिर से प्ले करके मैं आपको दिखाता हूँ।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
देखो यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे उसी म्यूजिक को हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो सिंपली हम क्या करते हैं कि यहाँ से ले लेते हैं ऊपर से। तो हमने यहाँ पे सेव करके रखा है ये वाला, ये हो गया। अब यहाँ से हम इसको कट कर लेते हैं ऊपर से। देखो यहाँ से हम इसको कट कर लेते हैं, ऐसे कट कर लेते हैं, ये वाला हटा देते हैं और उसके बाद फिर से प्ले करके हम आपको दिखाते हैं।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
गिਰਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਜਮਾ ਨੀਚ ਬੱਲੀਏ।
अब यहाँ पे दोस्तों आप अपने चैनल का नाम भी दे सकते हैं, फॉलो करने के लिए बोल सकते हैं। ये लास्ट सीन में जो है आपको फॉलो करने के लिए बोल सकते हैं, सब्सक्राइब करने के लिए बोल सकते हैं, जो भी करने के लिए बोलना चाहें बोल सकते हैं। तो आपका यहाँ पे पूरा सीन बन के रेडी हो चुका है। और उसके बाद दोस्तों मैंने आपको बताया था कि इनशॉट में लोगो कैसे डिलीट करना है, लोगो कैसे हटाना है। तो सिंपली आपको यहाँ पे इनशॉट का लोगो दिख रहा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं लोगो दिख रहा है। यहाँ पे आपको कट वाले निशान पे क्लिक करना है और उसके बाद फ्री रिमूव पे आपको क्लिक करना है। इस तरह से आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको शायद यहाँ पे ऐड दिखाया जाए, हो सकता नहीं भी दिखाया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से आपको ऐड आएगा देखने के लिए और उसके बाद ऐड आप देखेंगे और उसके बाद बैकग्राउंड रिमूव हो जाएगा। तो अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वाटर मार्क रिमूव हो चुका है, आपको यहाँ पे वाटर मार्क देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको अब क्या करना है कि आपको इस वीडियो को सेव करना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक करना है और उसके बाद फिर से आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो इस तरह से दोस्तों आपको वीडियो को सेव कर लेना है। सेव करने के बाद दोस्तों अब मैं आपको गैलरी में इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। गैलरी में हम जाते हैं, यहाँ पे वीडियो सेव हो चुका है, गैलरी में हम जाते हैं और उसके बाद दोस्तों इसको प्ले करके मैं आपको दिखा देता हूँ। हमारा फाइल यहाँ पे आ चुका है, सेव हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। प्ले कर लेते हैं।
पापा मैं अडॉप्टेड हूँ क्या? अरे नहीं नहीं बेटा, कैसी बातें कर रहे हो? हमारे हाथ में होता तो तुम्हें लेते क्या?
गिਰਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਜਮਾ ਨੀਚ ਬੱਲੀਏ।
देखो ज़बरदस्त वीडियो बन चुका है। तो दोस्तों आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है, तो दोस्तों आप हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों इसी तरह के और भी कंटेंट पाने के लिए, इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना, क्योंकि दोस्तों मैं कोई भी नया इस टाइप का वीडियो डालूंगा जो आपको कुछ सीखने में मदद मिलती है, जिससे उस टाइप के अगर कंटेंट को मैं डालता हूँ, उस टाइप के वीडियो को डालता हूँ, तो दोस्तों अगर आप नोटिफिकेशन ऑन करके रखोगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन जाएगा और आप दोस्तों उस वीडियो को देख के कुछ सीख सकते हैं। तो चलो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद।